तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं माई मैकेनिकल सपोर्ट। दोस्तों आज हमारे पास बाइक है passion pro का आई थ्री टेक्नोलॉजी वाला बी एस फोर मॉडल और इसके इंजन से काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रही है। ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है, हर बाइक में ये प्रॉब्लम जो है वो आती ही है। कुछ दिन होने के बाद में इस बाइक का लगभग लगभग जो है वो तीन साल होने वाले हैं। चलिए इस बाइक को स्टार्ट करके मैं आपको सबसे पहले इसकी साउंड सुना देता हूँ। तो दोस्तों आप जिस तरह से सुन पा रहे होंगे इसके साउंड में जो है वो बहुत ज़्यादा अनयूजुअल साउंड यानी कि noise आ रहा है और ये काफ़ी तेज़ आवाज़ कर रहा है दोस्त। हमारा बाइक का नॉर्मल साउंड इस तरह से नहीं होता है। सबसे पहले मैं इंजन को ऑफ करता हूँ और आपको जो है वो इसके ट्रबल शूटिंग के बारे में बताता हूँ। दोस्तों ये प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन सा है, किसी के भी बाइक के साथ हो सकता है। ये जो प्रॉब्लम है ये timeing chain की प्रॉब्लम है। मैं सबसे पहले एक चौदह नंबर का रिंग रिंच लेता हूँ और एक जो है वो इसके लिए स्क्रू ड्राइवर चाहिए। बस दो ही टूल इसके लिए रिक्वायर्ड होते हैं। आप वीडियो को पूरा देखें, आपको पूरा जानकारी मिलेगा। हर एक बात को मैं डिटेल में आपको बताने का कोशिश करूंगा। ये जो आप बोल्ट देख रहे हैं, हमें इसे ही खोलना है। दोस्तों ये साउंड जो है वो timeing chain की है और मैं आपको बताने वाला हूँ कि timeing chain जो है वो किस तरह से आप घर पे ही एडजस्ट कर सकते हो। ये हमने रिंच को जो है वो एंटी क्लॉकवाइज घुमाया। किसी भी बोल्ट को खोलने के लिए हमें एंटी क्लॉकवाइज घुमाना होता है। एक झटका दिया, बोल्ट खुल गई। उसके बाद हम हाथ से भी इसे जो है वो निकाल सकते हैं। इसमें थोड़ी सी जो है वो आपको ऑयल भी आएगी, इसके लिए चिंता नहीं करना है। दो चार दस बूंद गिरने के बाद में ऑटोमेटिक ये जो है वो बंद हो जाती है। देख सकते हैं एक झटके में थोड़ा सा ऑयल गिरा, अब दो चार बूंदें गिरेगी और उसके बाद में ये बंद हो जाएगी। बहुत ज़्यादा ऑयल की बर्बादी इससे नहीं होती है। ये स्प्रिंग है, ठीक है, इस स्प्रिंग का काम है। मैं एक और पार्ट आपको निकालूंगा जो कि बांसुरी नुमा होता है, उसको जो है वो timeing chain में ये सटा के रखता है ताकि हमारा जो चैन जब लूज होता है तो वो बांसुरी नुमा जो चीज़ है वो चैन में सटी रहती है और स्प्रिंग अगर बड़ा रहता है तो वो जो है वो timeing chain को लूज नहीं होने देता है, वो उसको उठा करके रखता है। इस तरह से जो है वो आप एक दो बार प्रेस करेंगे तो वो फिसल करके नीचे की तरफ खिसक जाएगा और जैसे ही आपको वो दिखने लगे आप उसे हाथ से खींच सकते हैं। ये देखिए, ये हमें दिखने लगा। इसे हम इस तरह से जो है वो खींच लेते हैं और इसको पूरा बाहर कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने बांसुरी नुमा जो पार्ट्स है उसको निकाल लिया है। इसके दो पहलू होते हैं, एक तरफ ये रबर लगा हुआ है और आप इसके दूसरी साइड देखेंगे तो वाल्व है, उसको भी मैं दिखाऊंगा। ये रबर है और इस साइड जो है वो ये वाल्व है, आप देख सकते हैं। तो दोनों ही चीज़ को आपको चेक करना है। कितना बार होता है कि हमारा जो रबर रहता है वो भी जो है वो निकल जाता है और उससे भी जो है वो बहुत ज़्यादा साउंड आने लगता है। तो रबर तो ठीक है, इस वाल्व को हमें चेक करना है।
इस वाल्व को चेक करने के लिए आपको जो है वो इसमें थोड़े से पेट्रोल या फिर कोई और भी आपके पास ऑयल है तो उसको जो है वो उस वाल्व में डाल सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही होगी लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह के वीडियोज़ पाने के लिए। दोस्तों हम वाल्व को चेक कर रहे हैं तो ये हमारा वाल्व भी सही निकला, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। Timeing chain से अगर आवाज़ आती है तो ये तरीका जो है वो 100% कारगर है। अगर ये तरीका काम नहीं करता है दोस्त तो आपको सीधे तौर पे जो है वो आपकी timeing chain ही चेंज करनी होगी और कोई उपाय नहीं है। जितना टाइट होना होगा इस तरीके से जो है वो टाइट हो जाएगी। ये हमारा रबर है और दोनों साइड ठीक है हमारा, एक साइड रबर रहता है और एक साइड वाल्व रहता है, जिस तरह से मैंने आपको बताया। अब इसे साफ़ कर लेते हैं। इसे आप बिल्कुल जो है वो आसानी से घर पर ही कर सकते हैं, इसके लिए आपको किसी भी गराज में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक रबर है, ये आपको अलग से भी मिल जाती है। अगर ये खुल के गिर जाता है तो आप इसे ख़रीद सकते हैं। इसकी कीमत जो है वो सात से दस रुपये है और आसानी से ये मिल भी जाती है। और कितना बार होता है कि ये रबर जो है वो घिस जाती है या फिर खुल जाती है, तो उससे भी हमारा चैन डायरेक्ट जो है वो इस मेटल में टच होता है और आवाज़ आने लगती है, लेकिन हमारे केस में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसे हम जिस तरह से निकाला था उसी तरह से जो है वो फिट कर लेते हैं। और आपको इस स्प्रिंग को जो है वो थोड़ा सा बड़ा कर लेना है ताकि हमारा जो स्प्रिंग है वो चैन को जो है वो ऊपर की तरफ ढकेल के रखता है इस बांसुरीनुमा पार्ट्स के सहारे। तो हमने इसे जो है वो डाल दिया है। अब हम स्प्रिंग को लगा देंगे ताकि स्प्रिंग इसलिए दिया जाता है ताकि जितना लूज होता जाए हमारा timeing chain उतना ही स्प्रिंग फैलता जाता है और उसे जो है वो सही जगह पे रखता है। हर एक डिटेल आपको होनी ज़रूरी है ताकि आप जब भी बाइक की रिपेयरिंग करें तो आप जो है वो कुछ जुगाड़ वगैरह भी लगा सके। अगर आपको जानकारी है तभी आप जुगाड़ लगा पाते हैं। ये जो बोल्ट है जो हमने निकाली थी, इसमें एक वाशर है और लगाते समय आप ध्यान रखेंगे ये जो पार्ट्स है इसको हमें ऊपर रखना है और ये जो चौड़ा पार्ट है इसे हमें इस बोल्ट में इस तरह से डालना है। दोनों का अपना कारण है, एक तो चौड़ा वाला पार्ट जो है बोल्ट में रहता है और ऊपर वाले पार्ट में देखेंगे तो वहाँ पे थोड़े से जो है वो नज़दीक में स्प्रिंग किया हुआ है जो कि बांसुरी को स्ट्रेंथ के साथ जो है वो उठाता है और बीच में हमारा जो स्प्रिंग है वो थोड़ा फैला रहता है जो कि एडजस्ट होता है। हमें जो है वो इसे हाथ के सहारे ही इस बोल्ट को लगा देना है, हमें क्लॉकवाइज घुमाना है। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया था आपको, कोई भी बोल्ट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज खुलता है और क्लॉकवाइज जो है वो टाइट होता है। ये हमने नीचे की तरफ बोल्ट हम लगा रहे हैं तो आपको देखने में उल्टा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन ये जो है वो टाइट हो रहा है। चूँकि इसका डायरेक्शन उल्टा है इसलिए आपको देखने में उल्टा लग रहा होगा। अब हमने हाथ से इसे टाइट कर दिया है। अब चौदह नंबर के रिंग रिंग से इसे जो है वो टाइट कर देंगे। उम्मीद है दोस्त हमारा जो noise है वो चला गया होगा। अगर इससे ये प्रॉब्लम नहीं ठीक होती है, मैं ये भी बता दे रहा हूँ आपको, इससे अगर ठीक नहीं होती है तो डायरेक्ट हमें जो है वो timeing chain ही चेंज करनी होगी और दूसरा कोई उपाय नहीं है। क्योंकि हमने एक बार पहले भी इसे स्प्रिंग को बढ़ा रखा है। ये हमारी अच्छी तरीके से टाइट हो गई।
चलते।
अब चलिए हम अपने बाइक को जो है वो लेफ़्ट के साइड झुका लेते हैं ताकि हमारे जितना भी इंजन ऑयल गिरा था वो फिर से अपने जगह पे आ जाए। इंजन ऑयल भी ज़रूरी रहता है ताकि हमारा बाइक जो है वो स्मूथ स्टार्ट ले पाए। और आपको बाइक स्टार्ट करने से पहले तीन से चार जो है वो फॉल्स किक मारने होंगे ताकि आपकी पूरी इंजन में जो है वो इंजन ऑयल दौड़ जाए। अब चलिए इस बाइक को जो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो स्टार्ट होने दीजिए आपको। तो दोस्त आप जिस तरह से सुन पा रहे हैं कि हमारी बाइक की जो साउंड है वो बहुत ज़्यादा ख़त्म जो है वो नहीं हुई है, थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन पूरी तरीके से आवाज़ जो है वो नहीं गई है। अगर आपका बाइक का timeing chain थोड़ा सा लूज हो जाए तो आपको इस ट्रिक से जो है वो मदद मिल सकती है। ये ट्रिक 100% कारगर है, लेकिन हमारे बाइक की timeing chain को ही चेंज करने होंगे, क्योंकि स्प्रिंग के भी अपनी एक लिमिट है। स्प्रिंग हमें जितना फैलाना था उतना हम फैला चुके हैं। अब हमें डायरेक्ट इसके timeing chain को ही चेंज करना होगा। timeing chain को चेंज करते वाला वीडियो भी इसी चैनल पे आने वाला है, सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।